जिन्दकी पज़ है मंदिन की तरप जाने का जिन्दकी नाम है तूफ़ान से चत्राने का मोत आराम से सोजाने की बदनामी है जिन्दकी गीत्र है मस्ती से सदा नाम होने का बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले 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 बड़े चार प्रातें सोचा दिजाओ वयायान करके सोदे जल से आओ जमापेरियासन जमापेरियासन समाधी लगाले बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले अपने हरदे की अपने हरदे में जोती जता दे बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले उसी की क्रिपाते ये नर्तन मिला है उसी की क्रिपाते ये नर्तन मिला है सदियों के बादे कमल किला है इसे करना देना देना इसे करना देना ठगों के हबाले बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले अपने हर दे में तु जोती जगाले बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले दया दीन दूखियों पे दिल से किया कर गरीबों को भोजन वस्त्र धंदिया कर दया दीन दूखियों पे दिल से किया कर गरीबों को भोजन वस्त्र धंदिया कर परमशुन मिलेगा, कभी आज माले, बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले अपने हर दे में जोती जगाले, बड़े प्रेम से ओम में मन लगाले मन लगाले, मन लगाले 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 अज़ा बड़े अज़ा रेजी मेरे सामने बेटन हए पुरो तैसी उदान शवाप से निमाविर पुसाद इं मदान साब, चुग साब, और हमारे राम महरे दीश इस्वाल से पदारे, गुप्ता जी और ननियक तुझे निया, सुरेश मजार जी और बहन जी, सुरेश मदान जी और बहन सुचा मदान जी, मेरे साथ में संगती कर रहे हैं, मास्टर जी, यह जीवन बहुत ही, नहतु पूर नहें मनुश्य का जीवन को, पर इसको हम विश्य और वास्नाओं में ऐसे ही खोदा हैं, यह जीवन जो है, प्रोवकार के लिए दिया है, मैं शीश्य स्वाने ज्यान देने का, संसार का उतकार करना, इस समाज का मुख्यों देश्य और संसार के लिए तो रिश्य ने लिखा है, कितना बड़ा छेत्र, कितना बड़ा फिर्ड हमें दिया है काप करने के लिए संसार का उपकार करना इस समार का हुख्यू देती है कितना विश्तार से बताया है। इस पूरे संसार का प्राणी मात्र का उपकार करना में और सबसे पहले क्या कि दिया अर्थाद ँझाद दिदे की बाट सेente इस सब्से पहले क्या मताया सारीडिक किंभ SM स्वश्थे दर सरीरेनों प्रसंदों भ coercंति, जब सरीर्स्वत होता है, तो उसे और मोंग भी देरते परहते हैं, और सुन को भी बड़ी प्रसंदा होती। तो इसके सबसे पहले हमारा को है। हम किसी भी छेत्र में जब हमारा सरीर स्वस्थ हो निरोग। चाहे वो व्यातार का चेत्र हो, चाहे वो कर्षी का चेत्र हो चाहे राजने चेत्र हो और उसके लिए हमें क्या खाना क्या नहीं खाना कितना खाना कितना नहीं हो और किस रितु में क्या था हित के लिए इसी बाग को मैंसी चलक से किसी ने पूछ लिया को रिशीवर से पूछा कि संतार में कौन सुखी तो रिशीवर कहते हैं इंतुभू जो रितु के अनुसार अपने जीवन में अपने पदार्थों का बक्षण करता है जो हित करें तो कहां हितु भूख रितु भूख और मितु भूख यानि हित के लिए जैसे मेरे सरीर की प्रकरतिय उसके अनुसार ही हमारा खान पांग आज अबक्षे पनाणखों का बक्षण कर रिक्ति कर डा औब हना शख्ण करता है जमकि हमारा मनुस्य का मांस खाने की प्रकरतिय नहीए माशारी पसु अलग बनाए हैं सेर है बिल्ली है बेढिया है कुट्था है उनको माशारी बनाए है वो मास पर ही निरवर है प्राण बले ही चले जाए मास नहीं मिलेगा तो घास नहीं खाएगा और कुछ घास पर साथ विकता है जैसे दाए है भोडा है बकरी है मनुष्य है ये भी मासा हार ही नहीं है ये घास नहीं मिलेगा बकरी को बैस को गाय को तो मास नहीं खाएगी घास के बिना मर जाए अर्यूमन उसे चार पाई चुबी है धर्ती पर और आसमान पर उड़ने वाला हवाई जाए अन्य सब को बक्षन कर गए इसलिए तो आज दुखों के पाड़ पूटा हुआ जाए आईए एक गीत और संसार से जाएगा तो कुछ सुप नहीं करा ले